आज हम सूजी से बहुत ही अच्छा सा नाश्ता बनाने वाले हैं, जिसके लिए मैंने ले ली है डेढ़ cup sooji, one and half cup. अब हम डालेंगे यहाँ पे नमक एक छोटी चम्मच से, हाफ कप डालेंगे दही। अब इन सभी को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम मिलाएंगे पानी। तो यहाँ पे मैंने हाफ कप पानी लिया हुआ है और थोड़ा-थोड़ा करके हम पानी डालेंगे। अभी हम सूजी से डो बनाने वाले हैं तो इसलिए हमें पानी बहुत कम मात्रा में डालनी है, तो थोड़ा-थोड़ा करके डालें और वीडियो को पूरी देखें, आपको बहुत ही अच्छी से समझ में आ जाएगा। तो टोटल यहाँ पे मैंने हाफ कप पानी यूज़ किया है और इसी तरह का हमें हार्ड डो इसे रेडी करना है। तो ये देखिए, बस इतना ही हम इसे पानी डालेंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे क्योंकि इससे हम डो बनाएंगे ना तो इसे ज़्यादा लिक्विड फॉर्म में हमें नहीं लाना है, बस इसी तरह से रखना है, हल्का इसे सॉफ्ट करना है बस। तो इस तरह से देखिए मैंने इसे इस तरह से मिक्स कर लिया, आप देख सकते हैं, ये देखिए। अब इससे हम क्या करेंगे ना, सूजी को 10 मिनट के लिए एक प्लेट से ढक के रख देंगे और 10 मिनट में ये काफ़ी सॉफ्ट हो जाएगी और फिर हम डो रेडी करेंगे। तो 10 मिनट बाद हम सूजी के डो बनाएंगे। तब तक हम इसके लिए स्टफिंग बनाएंगे, जिसके लिए आ गई मैं गैस के पास और एक कढ़ाई में मैंने डाल दिया यहाँ पे 2 चम्मच तेल, हाफ चम्मच हम डाल देंगे जीरा, एक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। अब यहाँ पे हम कुछ सब्जियाँ डालेंगे। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक कटा हुआ प्याज। पहले हम प्याज को फ्राई कर लेंगे हल्का ब्राउन कलर आने तक। अब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन के पेस्ट को भी हम प्याज के साथ फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं प्याज में बहुत अच्छा सा कलर आ गया। तो इस टाइम पे हम डाल देंगे one by fourth cup beans, one by fourth cup हम डाल देंगे कटा हुआ गाजर, वन बाई फोर्थ कप डाल देंगे शिमला मिर्च कटी हुई, कप के मेजर से मैं बता रही हूँ। और इन सभी सब्जियों को इस तरह से हम फ्राई कर लेंगे। हमें इसे ज़्यादा पकाना नहीं है, सिर्फ हाई फ्लेम में 2 मिनट के लिए इसे हम फ्राई करेंगे। हल्का सा क्रंची रखेंगे सब्जियों को हम। एक छोटी चम्मच से यहाँ पे मैं डाल दूँगी नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम बेसी कर सकते हैं थोड़ा सा। और यहाँ पे मैंने हाफ चम्मच डाल दी हल्दी, हाफ चम्मच डाल देंगे लाल मिर्च और हाफ चम्मच डाल देंगे गरम मसाला।
अब यहाँ पे मैं डाल दूँगी हाफ़ चम्मच अमचूर। आप यहाँ पे अमचूर की जगह पे चाट मसाला भी डाल सकते हैं। इन सभी को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे इस तरह से और एक मिनट के लिए सब्जी के साथ हाई फ्लेम में हम इस तरह से फ्राई कर लेंगे सभी मसाले को। इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट बढ़ जाता है। अब मैं यहाँ पे डाल दूँगी बॉयल्ड आलू। मैंने चार आलू लिए थे जिसे मैंने मैश कर लिया था, उसके बाद यहाँ पे मैंने डाल दिया है। आलू को अच्छे से इन सब्जी के साथ हम मिक्स कर लेंगे और एक बहुत ही चटपटा सा मसाला हमें मिल जाएगा। तो हमारा आलू का मसाला बनके तैयार हो चुका है। तो इस टाइम पे हम डाल देंगे थोड़ी सी धनिया की पत्ती। और धनिया की पत्ती को भी मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमारा चटपटा सा टेस्टी सा मसाला बनके तैयार हो चुका है। हम गैस की फ्लेम को इस वक्त बंद कर देंगे। अब हम आ जाएंगे यहाँ पे Sooji के पास और 10 मिनट हो गए हैं। हमारी जो Sooji है ना काफ़ी अच्छी से सॉफ्ट हो गई है, तो इससे हम डो बना लेंगे। जैसे हम आटा गूंथते हैं ना, बस इसी तरह। ये देखिए कितनी आसानी से बन गया ना। अब हम थोड़ा सा यहाँ पे Sooji हाथ में ले लेंगे। और इस तरह से बीच में हम स्पेस बना लेंगे। और जब भी हमने स्टफिंग रेडी की थी ना, वो हम इसके बीचों बीच रखेंगे, लगभग एक चम्मच। और इस तरह से हम चम्मच की हेल्प से हल्का हल्का इसे अंदर करते जाएंगे और अभी इसे हमें एक बॉल जैसा शेप दे देंगे। ये देखिए इस तरह से, जैसे हम किसी रोटी में कोई सब्जी या कुछ मसाला भरते हैं ना, स्टफिंग करते हैं, बस ऐसे ही हमें करना है। और इस तरह से हम सर्कल जैसा इसे बना लेंगे। अब हम गैस के पास आ गए हैं। मैंने एक पेन में एक गिलास पानी को गर्म करने के लिए रख दिया था। अब इसी में हम देखिए इस तरह से स्टैंड लगा लेंगे, एक प्लेट जिसमें मैं अभी इसको स्टीम करने वाली हूँ। तो अभी जो हमने बॉल्स बना के रेडी किया था ना, इसे हम स्टीम करने वाले हैं। तो इस तरह से इस प्लेट के ऊपर हम रख देंगे।
अब हम लीड को लगा देंगे, इसे कवर कर देंगे अच्छे से और स्टीम होने के लगभग हम 10 मिनट के लिए मीडियम लो फ्लेम में रख देंगे। 10 मिनट के बाद इसे हम चेक करेंगे। 10 मिनट के बाद आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से स्टीम हो चुकी है। ये देखिए, और मैंने गैस के फ्लेम को बंद कर दिया है। तो अब सभी बॉल्स को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए मैंने निकाल दिया और अब इसे मैं नाइफ़ की हेल्प से इस तरह से कट करूँगी। ये देखिए, अब इसकी स्टफिंग देखिए कितनी अच्छी स्टफिंग हुई है। तो बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता भी सब ज़रूर ट्राई कर सकते हैं और देखने में भी बहुत ही अच्छा लगता है। तो आपको रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching my video.